गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं एकदम बढ़िया होंगे। फिलहाल तारीख है 24 अगस्त और आज के इंपॉर्टेंट Current Affairs मैं आप सभी के सामने लेकर आ गया हूं। तो ये Current Affairs आपको डेली सुबह 5 बजे मिल जाते हैं, मंडे टू सैटरडे। अगला Current Affairs आपको, आपको मंडे को मिलेगा। तो ये Current Affairs को आप वीडियो को शेयर कर दिया करो, लाइक कर दिया करो। मैंने आपसे बोला हुआ है कि अगर आप मुझे 1000 लाइक देने लगोगे तो मैं आपको डिटेल पीडीएफ देना शुरू कर दूंगा, यानी आपको हर एक चीज बहुत डिटेल में यहाँ पर मिलेगी। फिलहाल देखते हैं आज के हमारे हेडलाइंस क्या हैं। और मैं ये भी जानता हूँ कि आप सभी लोग जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा मुझे पसंद करते हैं और काफ़ी ज़्यादा इस Current Affairs को सपोर्ट भी करते हैं, तो अपना ऐसे ही अपना सपोर्ट बनाए रखिए। फिलहाल देश ने 23 अगस्त 2024 को पहला राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाया है। अब ये नेशनल स्पेस डे क्यों मनाया गया? तो अगर आपको याद हो, नहीं याद हो तो कोई बात नहीं, मैं आपको बताता हूँ। 14 जुलाई 2023 को एक घटना घटी थी। क्या घटी थी कि हमारा चंद्रयान 3 जो है वो रवाना किया गया था चंद्रमा के लिए, और 23 अगस्त 2023 को हमारा जो चंद्रयान था वो चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर लैंड कर गया था। इस तरीके से चंद्रमा पर रोवर उतारने वाला भारत चौथा देश है। पहला देश आपका सोवियत यूनियन था, सोवियत यूनियन, फिर उसके बाद यूएसए था, फिर उसके बाद चाइना था और चौथे देश हम बन गए थे। जबकि चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर उतरने वाला भारत पहला देश है, पहला देश है चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर उतरने वाला। चंद्रयान 3 में जो हम लेकर गए थे वो गए थे प्रज्ञान रोवर को, उसका नाम क्या है? प्रज्ञान रोवर। और ये चंद्रमा पर चक्कर लगाया, काफी दिन रहा वहां पर। इसके अलावा विक्रम लैंडर जो है वो भी हम लेके गए थे। विक्रम लैंडर ने वहां पर सफलतापूर्वक सॉफ्ट लैंडिंग की थी। चंद्रयान 2 जो कि हमारा 2019 में लॉन्च किया गया था, 22 जुलाई 2019 को लॉन्च किया गया था, आंशिक रूप से सफल रहा था। चंद्रयान 1 हमारा 2008 में लॉन्च किया गया था। इसरो द्वारा इसको लॉन्च किया गया था और इसरो द्वारा स्पेस डे मनाया गया। तो बहुत सारे प्रोग्राम जो हैं वो इसरो के मुख्यालय में, इवन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा भी एक प्रोग्राम जो है दिल्ली के, नई दिल्ली के भारत मंडपम में आयोजित करवाया गया। तो इंडिया के मून मिशन को लेकर के, इस उपलब्धि को लेकर के हर साल नेशनल स्पेस डे हम लोग मनाते हैं। इसकी इस बार एक थीम भी बनाई गई है। थीम है टचिंग लाइफ। थीम क्या है? Touching, T O C H I N G, touching lives while touching the moon, touching lives while touching the moon, while touching the moon. India space saga, Indian space saga यानी भारतीय अंतरिक्ष गाथा, इंडियन स्पेस सागा। तो ये इस बार इसकी थीम रही है। पहला अंतरिक्ष दिवस 2024 में मनाया गया। आगे बढ़ते हैं। जुलाई में भारत चीन को पीछे छोड़कर रूस का शीर्ष तेल खरीदार बन गया है। अभी तक रूस से सबसे ज्यादा मात्रा में चीन तेल खरीदता था, लेकिन जुलाई महीने में हमने सबसे ज्यादा तेल जो है खरीदा है और हमने पूरे अपने जो भी हमारा तेल आया था उसका 44% रसिया से खरीदा है। दूसरे नंबर पर हमने इराक से खरीदा है, तीसरे नंबर पर हमने सऊदीया से खरीदा है, सऊदी अरब से, और चौथे नंबर पर यहां पर यूएई का स्थान रहा है। तो भारत ने चीन को पीछे छोड़ दिया। आज की डेट में रसिया हमारा तेल का सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता बना हुआ है।
काकरापार संयंत्र भारत के दूसरे 700 मेगावाट परमाणु रिएक्टर का संचालन शुरू हो गया है। काकरापार जो है ये गुजरात में है और काकरापार संयंत्र में ये चौथी यूनिट है जिसको 31 मार्च 2024 को चालू किया गया था। तब ये अपनी पूरी क्षमता में काम नहीं कर रहा था, लेकिन आज की डेट में ये अपनी पूरी क्षमता पे काम कर रहा है। 700 मेगावाट का उत्पादन ये कर रहा है। आइए आपको बताते हैं भारत में कुल कितने न्यूक्लियर रिएक्टर हैं। भारत में जो न्यूक्लियर रिएक्टर है उनको संभालने का काम है एनपीसीआईएल का, यानी nuclear power corporation of India limited. इसका गठन 1987 में किया गया था। वर्तमान समय में भुवन प्रकाश पाठक, वर्तमान समय में भुवन चंद्र पाठक, भू B H U W A N Bhuvan Chandra Pathak वर्तमान समय में इसके हेड है, यानी आपके डायरेक्टर जनरल हैं, चेयरमैन है। बात करते हैं वर्तमान समय में भारत की जो न्यूक्लियर पावर जनरेशन कैपेसिटी है वो according to NPCIL M W E है, आठ हजार आठ सौ अस्सी मेगा, आठ हजार अस्सी मेगावाट है। भारत के पास 24 न्यूक्लियर रिएक्टर हैं जो वर्किंग कंडीशन में है और ये 7 न्यूक्लियर पावर प्लांट में लगे हुए हैं। भारत का सबसे पुराना जो न्यूक्लियर पावर संयंत्र था वो आपका अप्सरा था, जिसको महाराष्ट्र में ओपन किया गया था। इसका उद्घाटन पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया था और ये आपका आ, रसिया के सहयोग से हम लोग ने बनवाया था। फिलहाल भारत का पहला इंडिजिनस अगर हम बात करें तो वो आपका कुडनकुलम है, जो कि तमिलनाडु में है। ये भारत के 24 रिएक्टर हैं अकॉर्डिंग टू एनपीसीएल वेबसाइट। आप अगर देख सकते हैं महाराष्ट्र में एक यूनिट, दो यूनिट, तीन यूनिट, चार यूनिट, तो ये महाराष्ट्र का तारापुर एटॉमिक पावर सेंटर, जिसे टैप्स भी कहेंगे, ये एक पावर प्लांट है जिसमें चार रिएक्टर हैं। राजस्थान के अंतर्गत आप देखिए यहां पर छह पावर प्लांट, छह रिएक्टर हैं, तो ये दूसरा आपका पावर प्लांट है, दैट इज कॉल्ड रैप्स। फिर आपका मद्रास आ जाता है, मद्रास पावर प्लांट ये तमिलनाडु में, ये तीसरा पावर प्लांट है आपका। फिर आपका कैगा आ जाता है, कैगा जो है इसमें चार यूनिट है और ये भी, ये आपका कर्नाटका में है, ये चौथा पावर प्लांट हो गया। पांचवा पावर प्लांट आपका न्यूक्लियर पावर है कुडनकुलम है, जो कि भारत का सबसे बड़ा पावर प्लांट है, क्योंकि इसकी जो क्षमता है वो एक हजार मेगावाट, दो हजार मेगावाट तक ये उत्पादन कर लेता है। छठे नंबर पर नरौरा आएगा, ये आपका उत्तर प्रदेश में है, और सातवें नंबर पर काकरापार गुजरात का आ जाएगा, जहां पर चार यूनिट, चौथी यूनिट जो है वो 31 मार्च 2024 को चालू हुई थी, 700 मेगावाट का उत्पादन ये कर रही है। इस तरीके से भारत में न्यूक्लियर पावर जो है वो बढ़ता हुआ है और टारगेट ये है कि 2030 तक कम से कम 10 गीगावाट का उत्पादन हम करने लगे। 1 अक्टूबर को श्रीलंका ने एक घोषणा की कि भाई भारत सहित 35 देश जो हैं वो आप हमारे यहाँ वीजा फ्री एंट्री कर सकते हो, यानी हम उसके लिए कोई शुल्क नहीं लेंगे, निःशुल्क वीजा हम आपको उपलब्ध कराएंगे। ये यहाँ पर श्रीलंका में पर्यटन को बढ़ाने के लिए किया जा रहा है। फिलहाल श्रीलंका में एक नया डेवलपमेंट ये है कि गोटाबाया राजपक्षे के बाद रानिल विक्रमसिंघे जो प्रेसिडेंट बने थे, अब वो सितंबर में प्रेसिडेंट नहीं रहेंगे। उनकी जगह पोडू जना पोरुमना, पोडू जना पेरामुना नाम के एक हैं व्यक्ति, उनको यहाँ पर प्रेसिडेंट की उम्मीदवारी के लिए खड़ा किया गया है। भारत और श्रीलंका की बात की जाए तो इंडिपेंडेंस डे जो है वो श्रीलंका कब मनाता है? आपका चार फरवरी को मनाता है। नेशनल एनिमल कोई है नहीं, नेशनल बर्ड सिलोन जंगल फॉल है, नेशनल फ्रूट जैकफ्रूट है, नेशनल ट्री आयरन वुड है, फेमस फेस्टिवल वैसाख पोया और पोसन फेस्टिवल है। प्राइम मिनिस्टर अभी दिनेश गुणावर्धने हैं, प्रेसिडेंट रानिल विक्रम सिंघे नौवें नंबर के प्रेसिडेंट हैं। Name of parliament Democratic Socialist Party है, 225 सीटें हैं। सिंगली और तमिल दो प्रमुख भाषाएं हैं, नौ राज्य आपको श्रीलंका में मिल जाएंगे। श्रीलंकन रुपी करेंसी है। पिदुरुतालागाला सबसे हाईएस्ट यानी सबसे ऊंची चोटी है। महावेली गंगा सबसे बड़ी नदी है। वॉलीबॉल जो है वो नेशनल गेम है। दो राजधानी रखता है, कोलंबो और श्री जयवर्धनपुरे कोट्टा। भारत और श्रीलंका के बीच में कल ही आपका मित्र शक्ति नाम का एक्सरसाइज समाप्त हुआ। मित्र शक्ति नाम का एक्सरसाइज जो है इसका ये दसवां एडिशन था भारत और श्रीलंका के बीच में। ये एक बार श्रीलंका में होता है, एक बार आपका भारत में होता है। तो अभी हाल ही फिलहाल ये मादुरु ओया श्रीलंका में इसका आयोजन करवाया गया था, जबकि जो नौवां एडिशन था वो औंध पुणे में आयोजित करवाया गया था। अब मुझे आप कमेंट सेक्शन पर लिखकर बताओ कि जो मैत्री एक्सरसाइज है, ये तो मित्र शक्ति है, मैत्री एक्सरसाइज किन दो देशों के बीच में होता है? चलो एक देश मैं बता देता हूं, दूसरा देश आप बताओ कि कौन सा था। तो कमेंट में लिखा करो, बताया करो, जो मैं पूछता हूं वही एग्जाम में आता है। एम सुरेश जो है वो इंटरिम चेयरमैन बना दिए गए हैं आपके एयरपोर्ट अथॉरिटी इंडिया के। एयरपोर्ट अथॉरिटी इंडिया का जो गठन है वो 1995 में किया गया था। एक सौ सैंतीस एयरपोर्ट जो है उनका रख रखाव का काम जो है वो ये करते हैं। फिलहाल संजीव कुमार की जगह ली जा रही है। संजीव कुमार को सरकार ने हटा दिया है। हटाने की वजह यह है कि दिल्ली एयरपोर्ट पर वो जो पानी लीक हो गया था ना, आपने न्यूज में सुना होगा, उसकी वजह से संजीव कुमार को हटा दिया कि भाई कैसे देखभाल कर रहे हो। इसके अलावा एक और चीज याद रखिए, डीजीसीए एक होते हैं, DGCA director general of civil aviation, उन्होंने कल एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगा दिया एयर इंडिया पर। अब इसलिए लगा दिया कि बोले कि तुम्हारा जो स्टाफ है वो नॉन क्वालिफाइड है, तो एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगा दिया, किसी ने शिकायत कर दी होगी। तो अगर आप विमानन कंपनी भारत में बनाना चाहते हैं तो आपको डीजीसीए से परमिशन लेनी पड़ेगी। डीजीसीए वर्तमान समय में इसके जो चेयरमैन है वो है Vikram Dev Dutt. Director general of civil aviation के हेड कौन है? विक्रम देव दत्त। फिलहाल एम सुरेश जो कि वाइस प्रेसिडेंट के रूप में कार्य कर रहे थे, अब उन्हें संजीव कुमार की जगह इंटरिम एएआई का अध्यक्ष बना दिया गया है। कर्नाटक में देश में सबसे अधिक ईवी चार्जिंग स्टेशनों के टॉप पर आ गया है। लगभग 5000 से अधिक चार्जिंग स्टेशन है, जिसमें से 4000 से अधिक तो बेंगलोर में ही। और आपको एक मजे की बात बताऊं मैं, कर्नाटक जो है देश में इलेक्ट्रिकल व्हीकल पॉलिसी लाने वाला फर्स्ट स्टेट है। यानी अगर आपसे कभी प्रश्न पूछ लिया जाए कि पहला राज्य कौन सा है जो आपका इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी लाया, यानी कि उसने आपका सब्सिडी देना शुरू किया, तो वो कर्नाटक है। लेकिन जिसने भी फोटो खींची है उसको ऐसे फोटो नहीं खींचनी चाहिए थी, काम पे बैठे हुए व्यक्ति की मोबाइल चलाते हुए फोटो खींच ली है। फिलहाल बेंगलोर को जो है वो ईवी शहर के रूप में विकसित किया जाएगा। अच्छा, इलेक्ट्रिक व्हीकल डेवलपमेंट के लिए भारत सरकार ने एक योजना चलाई थी जिसका नाम था फेम। फेम का फुल फॉर्म क्या है? Faster adoption and manufacturing of electric hybrid vehicles in India. FAME का पहला चरण 2015 में लॉन्च किया गया था और 2019 में समाप्त हो गया था। तब पाँच हज़ार एक सौ बहत्तर करोड़ रुपए इसमें लगाए गए थे। फेम टू जो है ये 2019 में लॉन्च किया गया था, 2024 में खत्म हो गया। अभी चल रहा है फेम थ्री। तीसरे चरण में इसमें जो भी आपके फेम टू के फूड स्टेप रह गए हैं, इलेक्ट्रिक मोबिलिटी प्रमोशन स्कीम जो है शुरू की गई है कि कैसे भी करके हम लोग हाइब्रिड व्हीकल या इलेक्ट्रिक व्हीकल व्हीकल को प्रमोट करें। फिलहाल देश में इंफ्रास्ट्रक्चर कम होने की वजह से अभी तक इसको अच्छा प्रमोशन नहीं मिल रहा है। राष्ट्रपति मुर्मू ने गोविंद राजन पद्मनाभन जी को पहला राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार दे दिया। ये मैंने आपको पहले भी बताया था। तो मलेरिया के क्षेत्र में इन्होंने काफी अच्छा काम किया हुआ है और बायो साइंटिस्ट हैं, बायोकेमिस्ट हैं, इसलिए इनको ये पुरस्कार दिया गया है। ये इनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि विज्ञान रत्न पुरस्कार जो है या विज्ञान पुरस्कार जो है, पहले हमारे यहाँ शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार होता था, विज्ञान का सबसे बड़ा पुरस्कार। अब उसको मिलाकर के 300 अवार्ड मिला दिए गए, तो सब मिलाकर विज्ञान रत्न पुरस्कार दिया जाता है जो कि लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार होगा। फिर उसके अलावा एक पुरस्कार दिया जाएगा विज्ञान युवा पुरस्कार, इस ये युवा साइंटिस्ट को दिया जाता है। फिर एक आपका पुरस्कार है विज्ञान श्री पुरस्कार, फिर उसके बाद एक और पुरस्कार है आपका विज्ञान टीम पुरस्कार। तो ये चार पुरस्कार हैं जिनमें से विज्ञान रत्न पुरस्कार अधिकतम तीन लोगों को दिया जा सकता है एक बार में, विज्ञान युवा पुरस्कार 25 लोगों को दिया जा सकता है, विज्ञान श्री 25 लोगों को दिया जा सकता है, विज्ञान टीम पुरस्कार तीन लोगों को दिया जा सकता है। तो ये विज्ञान रत्न पुरस्कार, इसमें पैसा वैसा तो कुछ देंगे नहीं, लेकिन हाँ सम्मान बहुत बड़ा है। तो ये गोविंद राजन पद्मनाभन जी को दिया गया है। इसके अलावा विज्ञान युवा पुरस्कार इस बार 18 लोगों को दिया गया था, विज्ञान श्री पुरस्कार 13 लोगों को दिया गया था और विज्ञान टीम पुरस्कार एक टीम को मिला है, वो है चंद्रयान तीन की टीम को। तो ये पुरस्कार राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी द्वारा प्रदान किए गए हैं। अश्विनी वैष्णव ने create in India challenge season one के तहत 25 चैलेंज का शुभारंभ किया है। यानी यहाँ पर क्रिएटर्स, जो भी यूट्यूब क्रिएटर्स हैं, कंटेंट क्रिएटर हैं, उनको बोला गया है कि आपके पास 25 चैलेंज है, 25 क्षेत्रों में आप कंटेंट क्रिएट करिए, चाहे मीडिया में करिए, चाहे एनिमेशन पे करिए, चाहे फिल्म बनाइए, कुछ भी करिए, बट अब ये चैलेंज आप जीत के दिखाइए। ये चैलेंज जो है इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग द्वारा, ministry of information and broadcasting, जिसके कि मंत्री अश्विनी वैष्णव हैं, उनके द्वारा शुरू किया गया है फिक्की के सहयोग से। अमूल को दुनिया का सबसे मजबूत खाद्य ब्रांड का दर्जा दिया है। अभी ब्रांड गार्जियन इंडेक्स ने जारी किया रिपोर्ट, उसमें बताया गया कि ये सबसे मजबूत ब्रांड है, स्ट्रांगेस्ट ब्रांड है, यानी इसके ऊपर लोगों का भरोसा बहुत तगड़ा है और इसकी रेटिंग जो है वो बहुत अच्छी है। इसकी रेटिंग ट्रिपल ए प्लस है। जबकि सबसे मूल्यवान ब्रांड यानी पैसे वाला ब्रांड जो बनाया है वो नेस्ले को बताया गया है। और पेय पदार्थों में सबसे बढ़िया ब्रांड जो है वो कोका कोला को बताया गया है, पेप्सी को दूसरे नंबर पर रखा गया है।
देश के बिजली क्षेत्र की दक्षता को बढ़ाने के लिए तीन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म लॉन्च किए गए हैं ऊर्जा मंत्री मनोहर लाल खट्टर द्वारा। ये तीन प्लेटफॉर्म है प्रॉम्प्ट, प्रॉम्प्ट का फुल फॉर्म है portal for online monitoring project thermal. तो जो भी थर्मल पावर परियोजनाएं चल रही हैं उनका वास्तविक समय विश्लेषण और ट्रैकिंग की ऑनलाइन सुविधा प्रदान करेगा। जबकि जल विद्युत डीबीडीपीआर जो है, जो भी आपकी जल विद्युत पंप भंडारण परियोजनाएं चल रही हैं, जो भी आपके हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट चल रहे हैं, उनके रियल टाइम स्टेटस को बताएगा। जबकि आपका ड्रिप जो है वो disaster resource inventory for power sector है। ये क्या बताएगा, ये अगर मान लीजिए कोई तूफान आने वाला है, भूकंप आने वाला है, बाढ़ आने वाली, तो बिजली समझ बिजली की जो आ, दिक्कत है, व्यवधान जो है, बिजली के बीच में जो डिस्ट्रप्शन है, उसको कैसे रोका जाएगा। ये तीन पोर्टल जो है अभी हाल फिलहाल लॉन्च किए गए। बिजली से जुड़ी हुई एक खबर, भारत नेपाल से दो सौ इक्यावन मेगावाट बिजली खरीदने वाला है। इस तरीके से नेपाल से हम लोग 600 मेगावाट से अधिक बिजली खरीदेंगे। फिलहाल ये बिजली जो है वो बिहार और हरियाणा जाने वाली है और यहाँ पर समझौता हो गया है। आगे आने वाले समय में आप देखेंगे कि लगभग 10 गीगावाट बिजली जो है वो नेपाल से हम खरीद पाएंगे। बिहार के पटना में शुरू हुई खेलो इंडिया अस्मिता योगासन लीग, इसका मोटो है खेल से ही पहचान है। ये 12 राज्य, 12 राज्यों की जो नॉर्थ ईस्ट स्टेट है उनको और मिला करके 12 राज्यों की 500 से अधिक महिला एथलीट जो है वो इसमें पार्टिसिपेट करने वाली हैं। और ये आपका 22 से लेकर 24 अगस्त तक चल रहा है। ये आपका पटना बिहार में इसकी शुरुआत की गई है। तो इस तरीके से ये पहली बार खेलो इंडिया अस्मिता लीग जिसमें योगा शुरू किया जाएगा, ईस्ट जोन से शुरू किया जा रहा है। नीरज चोपड़ा ने सीजन का बेस्ट थ्रो कर दिया है। लुसाने डायमंड लीग में उन्होंने नवासी दशमलव उनचास मीटर भाला फेंका है और सिल्वर मेडल हासिल किया है। जबकि आपका ग्रेनेडा के पीटर एंडरसन जो कि पेरिस ओलंपिक में कांस्य पदक जीते थे, उन्होंने यहाँ पे 90 मीटर का थ्रो कर दिया है, नब्बे दशमलव इकसठ मीटर का थ्रो कर दिया और यहाँ पर उन्होंने गोल्ड मेडल जीत लिया है। तो नीरज चोपड़ा से उम्मीद है कि भाई ये भी कभी 90 से ऊपर फेंके। फिलहाल पेरिस ओलंपिक में इन्होंने नवासी दशमलव पैंतालीस मीटर फेंक करके रजत पदक जीता था। 7 अगस्त को हर साल हम लोग विश्व भाला फेंक दिवस मनाते हैं। तो फिलहाल ये रहे आज के हमारे इंपॉर्टेंट Current Affairs. उम्मीद करते हैं ये Current Affairs आपको पसंद आए होंगे। अभी के लिए इतना ही रखते हैं, बाकी कल नहीं परसों मिलेंगे नए Current Affairs के साथ। बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना।